छोटा वीडियो है, वीडियो को आखिर तक देखिए। जो कुछ भी अभी चल रहा है बीपीएससी टीचर बहाली को लेकर के, उन तमाम चीज़ों को इस वीडियो में कवर करेंगे। आप लोग अवेयर होंगे कि छात्र नेता दिलीप अब बीपीएससी टीचर बहाली के अलग अलग मुद्दों को उठा रहे हैं और अभी के टाइम पे ये बड़ा चर्चा का मुद्दा बना हुआ है। अब इनके बातें कौन कौन से, इस बात को समझिए। ये कह रहे हैं कि सिक्स टू एट में अगर वैकेंसी नहीं है तो इलेवन ट्वेल्व में फिर वैकेंसी कैसे आ गई? अगर इनका जो मीडिया में बाइट दिया हुआ है उसको अगर आप सुनें तो ये बात कह रहे हैं सिक्स टू एट में वैकेंसी नहीं आई, ये गड़बड़ी है, इस बात में कोई डाउट नहीं है। सरकार के एंड से मिस्टेक है। अगर उनको प्रमोशन से ही कुछ सीटें भरना चाहिए था तो कुछ तो देना चाहिए था, एटलीस्ट एक ठीक ठाक संख्या रहता सीटों का, ताकि कैंडिडेट में भी जो अभी जो ये जो दिख रहा है परेशानी, ये नहीं होता। इलेवन ट्वेल्व की जहाँ तक बात है तो इलेवन ट्वेल्व की वैकेंसी बैकलॉग बहुत ज़्यादा थी पहले की, बहुत ज़्यादा बैकलॉग। बहुत सारे सब्जेक्ट में अगर गवर्नमेंट अभी वैकेंसी निकाल भी देगी तो उसमें कैंडिडेट ढूंढना मुश्किल है, ये हालत है। तो इलेवन ट्वेल्व का मामला अलग है, लेकिन इलेवन ट्वेल्व में अगर गवर्नमेंट ने ध्यान दिया तो उसको रहने देना चाहिए। सिक्स टू एट का मुद्दा है, उस मुद्दे को उठाया जाए, वो अपनी जगह पर ठीक है। जहाँ तक दूसरा ये मुद्दा उठा रहे हैं चांस फॉर अपेयरिंग कैंडिडेट्स, ये इसके इस मुद्दे के उठाने की वजह से सेकेंडरी वालों पर कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि अगर अपेयरिंग कैंडिडेट मान लीजिए कोई 2019 के बाद अपना बीएड कंप्लीट कर गया या कोई बीटेक कंप्लीट कर गया कंप्यूटर साइंस का, या कोई भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करने वाला कोर्स कंप्लीट कर गया, तो उसका एसटीटी तो हुआ ही नहीं है 2019 के बाद से। तो यही मुद्दा है कि अगर ये चीज़ हर्ट भी करेगा अपेयरिंग कैंडिडेट वाला तो ये प्राइमरी वाले में हर्ट करेगा, वन टू फाइव वाले में ये चीज़ असर डालेगा, सेकेंडरी का इससे कोई लेना देना नहीं है। एक और डिमांड वो कर रहे हैं कि जितने भी टीचर हैं सबको डायरेक्ट फुल कर्मी बना दो, फुल राज्य कर्मी बनाओ, फुल सैलरी दो। देखिए इंडिया में क्या होता है कि जो किसी भी डेमोक्रेटिक सेटअप के अंदर जो विपक्ष की पॉलिटिक्स होती है ना, वो पॉलिटिक्स ऑफ कन्वीनियंस होती है, वो सुविधाजनक पॉलिटिक्स होती है। प्रैक्टिकली आप खुद सोचिए कि आज के टाइम पे तकरीबन बिहार के बजट का 25% जो खर्च है वो शिक्षा विभाग में जा रहा है, और शिक्षा विभाग के 80 से 90% खर्च तकरीबन सिर्फ शिक्षकों की सैलरी में चला जा रहा है। 4 से 5 लाख शिक्षक नियोजित है। आप खुद गौर कीजिए, इतने बड़े बड़े स्टेट हैं इंडिया में, एक बगल में बहुत बड़ा स्टेट है। जब छठे फेज़ की वैकेंसी आई तो नब्बे हज़ार प्राइमरी और तीस हज़ार सेकेंडरी, और दोनों को सम कर दें तो वो एक तीस के आसपास, एक तीस से एक चालीस के आसपास। अभी फिर से जो वैकेंसी आई है पौने दो लाख से पार है। क्या आपने किसी भी और स्टेट में इस तरह से देखा कि दो दो लाख वैकेंसी एक एक बार में निकल रही है? हाँ, कुछ गलतियां हैं बिहार सरकार की बहाली को लेकर के, उसमें कोई डाउट नहीं है, पर क्या आपने किसी भी और स्टेट में ऐसा देखा कि दो दो लाख बहाली एक बार में हो रही है, उसको बहाली को करवाया जा रहा है? भले कैंडिडेट फोर्टी परसेंट मिले, फिफ्टी परसेंट मिले, कुछ भी मिले, लेकिन आज के टाइम पर यह तो कहा जा सकता है ना कि सोशल साइंस को छोड़कर बाकी जितने भी सब्जेक्ट हैं, अगर आप में थोड़ा सा भी मेरिट है, अगर आप एस टी क्वालिफाई हैं तो आपकी जॉब पक्की है, और भी एक डिसेंट जॉब पक्की है। क्या बाकी किसी भी और स्टेट में इस तरह की कोई बहाली निकली है? आप खुद सोच करके देखिए।
बाकी जहाँ तक तमाम शिक्षकों, चार से पाँच लाख लोगों को राज्यकर्मी बना करके फुल सैलरी, ये तो सरकारी दिवालिया हो जाएगा, फिर तो बजट का पूरा का पूरा एक्सपेंडिचर सबके सैलरी में ही चला जाएगा। तो जो चीज़ प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, मांग उठा देना, कोई भी कुछ भी मांग कर देगा, आप भी खड़े हुए कुछ भी मांग कर दीजिए, लेकिन उसकी प्रैक्टिकलिटी को भी तो देखना देखा जाना चाहिए कि क्या वो चीज़ प्रैक्टिकली किया जाना पॉसिबल है कि नहीं है। तो खैर कहने का मतलब है कि आगे आने वाले दिनों में बहुत कुछ होना है। अभी चंदा चोरी जम के चलेगी, बहुत सारे कोर्ट केस करने वाले, बहुत सारे प्रोटेस्ट करने वाले, बहुत बहुत तरह के चीज़ लोग आते जाएंगे। हालांकि इनका जो छवि है काफ़ी साफ़ सुथरा है, मैं आ, इनके कॉन्टेक्स्ट में ये बात नहीं कह रहा हूँ, चंदा चोरी वाली बात। इनकी छवि जो है, छात्र नेता दिलीप की छवि काफ़ी साफ़ सुथरी है, ये बाकी लोगों की तरह चंदा चोर नहीं है, अभी तक तो कम से कम ऐसा ही ट्रैक रिकॉर्ड है इनका। लेकिन और भी बहुत तरह के लोग एक्टिव हैं और आगे आने वाले दिनों में आपको तरह तरह से बहकाया भी जाएगा। लेकिन आप हर एक पहलू को खुद सोचिए, खुद समझिए, क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि जो बैक टू बैक प्रोटेस्ट हो रहा है, अब इसी चक्कर में विज्ञापन डिले हो गया। विज्ञापन तो शायद कल आने ही वाला था, अगर सभी न्यूज़ चैनल ने चला दिया था तो उनको डेफिनेटली कोई स्ट्रॉन्ग इनपुट था कि विज्ञापन आ रहा है आज शाम तक, तभी सभी न्यूज़ चैनल ने चला दिया ब्रेकिंग न्यूज़ बोल करके। और अचानक से बीच में फिर गड़बड़ हो गया कि नहीं अब शिक्षा विभाग से परामर्श लिया जाएगा। तो कहने का मतलब है कि जो कुछ ये जो बैक टू बैक प्रोटेस्ट और कोर्ट केसेस, इन चक्करों में कैंडिडेट भी पिस रहा है। और आप खुद भी हर एक पहलू को ठीक से समझने की सलाहियत रखिए। अभी के लिए यही है कि आप लोग पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, इसके सिवा आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। बाकी तमाम तरह के लोग आगे आने वाले टाइम में आपको मिलेंगे, तमाम तरह की बातें आपके दिमाग में डालने की कोशिश की जाएगी, लेकिन हर एक पहलू पर सही समझ होना ये आपकी जिम्मेदारी है कि हर एक पहलू पर आप सही समझ को डेवलप करें।